हेलो भाई स्वागत है आप सभी का फिर से आज की एक होने वीडियो में तो भाई आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं भाई कुछ किसान भाई जैसे की पिछे अपने ट्रेक्टर के रूटा बेटर या कुछ भी अपलिमेंट जोड़ते हो करहा वगयरा और एक छोटी सी गलती करते हैं भाई अधिकतर सभी किसान भाई मैंने देखे हैं अधिकतर ड्राइवर ये जो लिवर होते हैं ये इन दोनों को उठाने के लिए जोसे कि कुछ भी अबलेमेंटेस को उठाने के लिए दोनों को यूज करते हैं तो भाई आप ये सबसे बड़ी गलती करते हो अगर आप दोनों को उठाते हो तो भाई इसको इस आदत को सुधार लें आप अपनी तो नहीं तो आपके साथ बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है आपके ट्रेक्टर के तो भाई क्या नुकसान होता है इस चीज को करने से तो भाई यही आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं तो भाई वीडियो को 읽 मत करना वीडियो के एंड तक जूड देखना और जो भाई channel पे नेया channel को subscribe कर लेना तो वो चलो भायि भी नदेरी के वीडियो को सुरू करते हैं तो भाई जैसे ये ट्रैक्टर में liver दिये जाते हैं lift को उठाने के लिए तो भाई एक ये दिया जाता है इसमें PC लीवर है एक ये DC लीवर है तो भाई कुछ किसान भाई क्या करते हैं इन दोनों को ही उठाने के लिए दोनों को ही उपर उठा लेते हैं तो भाई इससे क्या दिक्कत है अगर भाई आप इसको दोनों को उठाते हो तो जैसे कि आप road पे ले के जा रहे हो कहीं कच्चा है road तो उसमें क्या होता है जैसे कि पीछे बहुत heavy load होता है भाई, इसमें तो जैसे जटके मारता है तो आपके जो detector का pump होता है तो उसमें परभाव पड़ता है भाई, इसका तो वो जल्दी खराब होने के चांस रहते हैं अगर आप दोनों लीवर को उपर उठाते हो तो भाई आपको ये गलती नहीं करनी भाई दोनों लीवर को उपर नहीं करना है तो भाई कुछ ड्राइवर भाई मैंने देखे भी हैं कोई दोनों ही जो लीवर होते हैं इनको उपर उठाने के दुन्नों को ही यूज़ करते हैं तो बैह आपको ऐसा नहीं करना है अगर ढराप ऐसा करते हैं तो बैह आपको नुकसान भूगत ना पड़ेगा आपनेटेक्टरिग अंदर तो बैह जो यह होता है ये लीवर होता है DC तो भाई इसको गहराई नापने के लिए काम होता है, इसका कोई काम नहीं होता हो, यह जो यह लिवर है, तो इसको उपर नीचे करने के काम ही होता है, तो भाई सबसे ज्यादा आपको यह यूज करना है, तो DC जो लिवर होता है, इसको आप गहराई नापने के लिए काम कर सक मैं आपको बताव डूंद pillar आपको यह होता है इससे आपको ओठाना है ये इसको आपको गहराई नापने के लिए ये यूज होता है तो जब भी आप इसको रोड पे लेकर जाएं तो इसको बिल्कुल नीचे रखें अगर हाँ आपको लगता है जैसे कि कुछ भी अगर ये नीचे हो जाता है अगर दोनों उठाने से हमें बिल्कुल सेप रहता है तो ऐसा कुछ नहीं होता है हमें इससे उठाना है भाई अधित सभी टेक्टरों में ये लोक दिया जाता है अगर आप इसको लंबे रूट पे लेकर जा रहे हो पिछे कुछ भी अपलिमेंट जोड के तो इसको आप यहां से लोक कर सकते हो जैसे कि यहां यह लोक हर टेक्टर में मिलता है आपको तो इसको इस साइड करके इसको लोक कर देना है तो फिर अगर आपका जो लिवर भी आए ये निच्चे भी आ जाता है तो आपका जो एपलिमेंट है पिछे वो निच्चे नहीं गिरेगा तो भाई इसको लोग को यूज कर सकते हो हाप तो भाई इसको नहीं यूज करना दोनों को तो भाई अधिकतर टेक्टर में ये लिखा भी मिलता है कि हल जाते वक्त दोनों लिवर को उपर नहीं करें तो भाई जो महिंद्रा के टेक्टर है उनमें आपको ये लिखा हुआ मिल जाएगा तो इसमें लिखा हुआ नहीं है तो नहीं तो मैं आपको दिखा देता तो भाई टेक्टर जैसे की कहीं भी ढलके अग्यार में जता है तो ये रूटर वेटर उचलता है कुछ भी एबलिमेंट होता है तो उचलता है तो सिधा आपके जो पंप में परवाव पड़ता है तो भाई ऐसी गलती ना करें तो भाई इसको सुधार अपनी गलती जो भी ऐसा करता है तो भाई कुछ किसान भाईयों को तो ये पता भी होता है वो जल्दी से ऐसी कुछ भी गलती नहीं करते है तो भाई जीन किसान भाईयों को ये नहीं पता है तो भाई उनके लिए है ये वीडियो है भाई यही आपको बताना था तो भाई इसको यूज करना है भाई आपको PC को उठाने के लिए और जो DC होता है इसको गहरा ही ना अपने के लिए आप यूज कर सकते हो तो भाई यही था आज की वीडियो में भाई वीडियो चलेगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल बने तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो देखने के लिए धन्यमाद थेंक यू सो मच